अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 11 का टॉपिक नॉइस पोल्यूशन। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Chapter number 11 sound and the topic 11.5 noise pollution. Noise pollution means शोर की आलूदगी। नॉर्मली हम रेडियो पर कुछ प्रोग्राम सुनते हैं या टेलीविजन पर कुछ प्रोग्राम देख रहे हों तो उसमें से कुछ म्यूजिकल साउंड्स ऐसे होते हैं जो कि आपके कानों को बहुत खुशगवार लग रहे होते हैं, अच्छे लग रहे होते हैं। तो ऐसे साउंड जो कि आपके कानों को खुशगवार लगें, आपको अच्छे लगें, उन्हें हम कहते हैं musical sounds. Okay, sounds which has pleasant effect on our ears is called musical sound. जैसा कि for example sound of violin and the sound of drum and similarly guitar. ठीक है, तो इन सब के जो साउंड्स होते हैं, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के साउंड्स होते हैं, वो आपके कानों को बहुत अच्छे लग रहे होते हैं, तो इन्हें हम कहते हैं म्यूजिकल साउंड्स। अब कुछ साउंड ऐसे होते हैं जो कि आपके कानों को बहुत बुरे लगते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं noise. The sound which has jarring and unpleasant effect on our ears are called noise. For example that slamming of a door, कि अगर आप एक डोर को जोर से स्लैम करें तो वहां पर जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो आपके कानों को बहुत नाखुशगवार लगता है। ठीक है, तो उस साउंड को फिर हम कहते हैं noise. And similarly the sounds of traffic, traffic में डिफरेंट जो साउंड्स होते हैं और डिफरेंट जो हॉर्न्स हैं, ये भी सब आपके कानों को बहुत नाखुशगवार लग रहे होते हैं, तो इन्हें हम कहते हैं noise pollution. Clear? So the noise pollution has become a major issue of concern in big cities. तो बिग सिटीज में जो नॉइस पोल्यूशन है ये एक बहुत बड़ा इशू है। लाइक फॉर एग्जांपल कि नॉइस पोल्यूशन जो है वो हमारी अपनी एक्टिविटीज की वजह से ही प्रोड्यूस हो रहा है, जैसा कि इंडस्ट्रीज का शोर, इंडस्ट्रीज में जितनी हैवी मशीनरीज लगी हैं उन सब से भी शोर आ रहा है। और सिमिलरली अगर हम बात करें ट्रैफिक की, तो ट्रैफिक में जितनी भी गाड़ियां रन हो रही हैं उन सब के भी इंजन्स का शोर होता है, और सिमिलरली डिफरेंट जो हूटर्स होते हैं, हॉर्न्स होते हैं, इन सब का भी जो शोर होता है, that is all the noise pollution. Clear? So अब ये जो नॉइस पोल्यूशन है ये हमारी हेल्थ पर भी अफेक्ट कर रहा है। किस तरह से? कुछ इफेक्ट्स हम डिस्कस करते हैं, लाइक हियरिंग लॉस, कि आप जो हियरिंग है वो भी अपनी लॉस कर सकते हैं, मींस के सुनने का अमल जो है वो आपको भी आप खत्म कर सकते हैं इसकी वजह से। सिमिलरली स्लीप डिस्टर्बेंस, कि आपकी जो नींद है वो ख़राब हो जाती है इस शोर की वजह से एंड एग्रेशन आप में पैदा होना शुरू हो जाता है। एंड सिमिलरली हाइपरटेंशन कॉज होती है और इसी के साथ साथ आपका स्ट्रेस लेवल जो है वो भी इंक्रीज हो रहा है day by day just because of this noise. And similarly इस नॉइस की वजह से कुछ कम्युनिकेशन गैप्स हो जाते हैं और उस कम्युनिकेशन गैप्स की वजह से वहां पर एक्सीडेंट्स कॉज होते हैं। क्लियर? सो ये कुछ अफेक्ट्स थे। सो, अब इस नॉइस पोल्यूशन को कम करने के लिए टू फैक्टर्स हैं and the two factors are level of the noise and the period of exposure. Level of the noise, जैसे कि नॉइस का एक लेवल जो है वो फिक्स कर दिया गया है कि आपका जो साउंड होगा वो 85 से लेकर 90 डीबी तक होना चाहिए एंड डीबी मींस डेसिबल्स। तो अब ये लेवल एक फिक्स कर दिया गया है। अब अगर आपका साउंड लेवल इससे एक्सीड करेगा तो उस पर कोई पेनल्टी होनी चाहिए, कोई फाइन होना चाहिए, ताकि कोई भी जो है वो इस लेवल से साउंड को एक्सीड ना करे, ताकि आपकी नॉइस जो है वो कम से कम रहे। और इसी तरह से पीरियड ऑफ एक्सपोजर कि आपका जो भी नॉइस का पीरियड है आप उसको भी लिमिटाइज कर सकते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल अगर आप बाउंड कर दें इंडस्ट्रीज को कि वो सिर्फ एट आवर्स जो है वो वर्क करेंगी, सो अब उस एट आवर्स में तो नॉइस जो है वो कॉज होगी, लेकिन उस एट आवर के बाद जो है वो नॉइस कॉज नहीं होगी बिकॉज आपने इंडस्ट्रीज को लिमिटाइज कर दिया है। सो, आप अपने पीरियड ऑफ एक्सपोजर को कंट्रोल करके भी आप नॉइस को कंट्रोल कर सकते हैं। सिमिलरली हम हमें चाहिए कि हम ऐसे इंजन जो हैं वो बनाएं कि जो कि नॉइस जो है वो कम से कम प्रोड्यूस करें। और सिमिलरली हम बहुत से ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करके हम नॉइस पोल्यूशन को जितना हम कम कर सकते हैं, हमें चाहिए कि हम ये सब इकदामात करें ताकि नॉइस पोल्यूशन को कंट्रोल किया जा सके और इसको कम से कम किया जा सके, सो हमारी हेल्थ पर इस तरह के नेगेटिव इफेक्ट्स ना हों। क्लियर? सो इसी के साथ हम डिस्कस करते हैं एक next topic that is important of acoustics. Now the topic 11.6, importance of acoustics. Acoustics क्या होते हैं? It is basically a technique or method used to absorb undesirable sounds by soft and porous surfaces is called acoustics protection. तो ये एक ऐसी टेक्निक, एक ऐसा मेथड है कि जिसमें आप सॉफ्ट और पोरस सब्सटेंसेस का इस्तेमाल करके आप नॉइस को, आप साउंड को बेसिकली एब्जॉर्ब करवा सकते हैं। तो इस तरह से आपकी जो नॉइस है वो कम से कम हो जाएगी। So this is called the acoustic protection.
As you know कि साउंड जब भी ट्रैवल करता है तो वो डिफरेंट सरफेसेस से जाकर रिफ्लेक्ट हो जाता है। एक सरफेस जो है वो जितनी ज्यादा हार्ड होगी, जितनी ज्यादा रिजिड होगी, तो वहां से जो साउंड है वो रिफ्लेक्ट होकर ज्यादा से ज्यादा वापस को आएगा। लेकिन अगर साउंड जो है वो जाके स्ट्राइक करता है किसी भी ऐसे सरफेस पर जो कि सॉफ्ट है, बहुत पोरस ही है, लाइक फॉर एग्जांपल रग, ठीक है, अगर किसी भी रग या किसी फोम पर जाके वो स्ट्राइक करता है तो वहां पर साउंड जो है वो जाकर एब्जॉर्ब हो जाता है। So this is called the acoustics protection. So कुछ जगहों पर तो ये एब्जॉर्प्शन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जहां पर हम उस नॉइस को कम कर सकते हैं, लेकिन कुछ जगहों पर ये एब्जॉर्प्शन जो है ये गलत भी है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर क्लासरूम या फिर कोई कॉन्फ्रेंस हॉल, अगर वहां पर साउंड जो है वो ज्यादा एब्जॉर्ब हो जाएगी तो जो लिसनर्स हैं, जो ऑडियंस है, उन तक साउंड बहुत कम पहुंचेगी। सो, बाज़ औक़ात होता इस तरह से है कि डिफरेंट सरफेस के डिफरेंट वॉल्स या डिफरेंट सीलिंग से जब साउंड स्ट्राइक करके वापस आता है तो वो एक जगह आके ग्रैबल्ड हो जाता है। सो, ये जो ग्रैबल्ड हो जाना है इसे कहते हैं reverberation. Sounds become garbled due to the multiple reflections of sound from different surfaces is called reverberation. So, अब हमें चाहिए कि हम जितने भी कॉन्फ्रेंस हॉल्स हैं या क्लासरूम्स हैं, हम उनकी वॉल या उनके सरफेसेस को हम इस तरह से बनाएं कि साउंड जो है ना तो वहां पर ज्यादा एब्जॉर्ब हो, ना वहां पर रेवर्बरेशन कॉज हो। साउंड जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए towards the all the audience, ताकि जो है वो हर ऑडियंस जो है वो इजीली उस वॉइस को सुन सके, या क्लासरूम में जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इजीली एक टीचर की वॉइस को जो है वो सुन सकें। तो नॉर्मली जो कॉन्फ्रेंस हॉल्स होती हैं उनके जो ऊपर सीलिंग्स होती हैं उनको नॉर्मली कर्व बनाया जाता है। कर्व क्यों बनाया जाता है? और सिमिलरली आपने देखा होगा कि कॉन्फ्रेंस हॉल्स के नॉर्मली जो स्पीकर्स होते हैं वो भी कॉर्नर्स पर रखे जाते हैं, ठीक है। लाइक फॉर एग्जांपल कि ये एक कॉर्नर पर हमने एक स्पीकर जो है वो प्लेस कर दिया। अब जैसे ही इस स्पीकर से साउंड प्रोड्यूस होगा तो ये साउंड जो है ये डिफरेंट डायरेक्शन में जाके इस तरह से स्ट्राइक करेगा। ओके, सो अब अगर आपकी सीलिंग कर्व होगी तो कर्व होने की वजह से जब साउंड रिफ्लेक्ट बैक होकर वापस आएगा तो वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरह से साउंड जो है वो गार्बल्ड नहीं होगा, तो आपका साउंड जो है वो इजीली तमाम ऑडियंस तक जो है वो पहुंच जाएगा। सिमिलरली नॉर्मली बैक स्टेजेस पर कर्व सरफेस रखी जाती हैं। कर्व सरफेस क्यों रखते हैं? जस्ट बिकॉज ऑफ दिस कि अगर साउंड जो है वो लेट्स सपोज कि ये सोर्स ऑफ साउंड है, तो यहां से जब साउंड आके इस तरह से इससे स्ट्राइक करेगा तो इससे स्ट्राइक करने के बाद साउंड जो है वो बिल्कुल स्मूथ स्ट्रेट जो है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा। तो इस तरह से तमाम ऑडियंस को जो साउंड है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होकर सब तक इक्वल साउंड जो है वो पहुंच जाएगा। क्लियर? सो दैट्स वाई हमें चाहिए कि हम क्लासरूम्स या फिर कॉन्फ्रेंस हॉल्स या फिर जितने भी थिएटर्स हैं हम उनको इस तरह से बिल्ड करें कि वहाँ पर साउंड जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो सके, वहाँ पर ना साउंड ज़्यादा एब्जॉर्ब हो ना वहाँ पर रेवर्बरेशन कॉज हो। तो इस तरह से हम साउंड को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करवा सकते हैं। क्लियर? सो आई होप ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।